हाँ हरे कृष्ण। देखो आज हम लोग जो कथा, कुछ कथा श्रवण करेंगे, हम लोगों को नित्य नियमित रूप में किस चीज का प्रति ध्यान देनी चाहिए, ठीक है, हमें क्या करनी चाहिए और जीवन में क्या नहीं करनी चाहिए, और हमारी भक्ति धीरे धीरे भगवान के प्रति हमारी भक्ति कैसे धीरे धीरे बढ़े, हम उन विषयों के ऊपर में आज हम शास्त्र में क्या क्या बताया वो चीज को आज श्रवण करेंगे, ठीक है ना। हरे कृष्ण। हाँ देखो, हाँ नियम है जैसे भगवान के मंदिर है, ध्यान देकर सुना, जैसे भगवान के मंदिर है, कहते नियम है जहाँ ठाकुर जी का मंदिर हो ना, उसको सामने से हमें ये जूता पहन करके नहीं जानी चाहिए, ठीक है ना। जैसे रसोई घर है, रसोई घर में भी क्योंकि उसमें ठाकुर जी की प्रसाद बनता है, भगवान के लिए प्रसाद बनता है, इसलिए जहाँ ठाकुर जी के प्रसाद बने कभी भी उसी घर के अंदर में जूता चप्पल पहन करके नहीं जानी चाहिए, ध्यान रखना, ठीक है। जैसे बहुत ज़्यादा ठंडा है, हैं, कभी कभी होता है ना बहुत ज़्यादा ठंडा, उसमें होता है ऐसे कुछ चीज़ होती है जैसे कपड़े का, जैसे मोजा पहनो, मोजा तो ठीक है, और कुछ तरह का ऐसे चीज़ जैसे खड़ाऊ कभी कभी होता है लकड़ी का, ये सब चीज़ ठीक है बहुत अगर ठंडा पड़े तो। लेकिन जैसे हम साधारण रूप में जो जूता चप्पल पहनते हैं चमड़ा की, ये सब चीज़ पहन करके कभी भी रसोई घर में हमें नहीं जानी चाहिए, क्योंकि जो रसोई घर है और जो भगवान की जो मंदिर है ना वो एक ही है, हैं। अगर उसी ठाकुर जी के लिए जहाँ प्रसाद बनता है, आपको पता है जूता चप्पल सबके सब अपवित्र है, अगर ये सब को लेकर गए तो माता जी क्या बात कर रहे हो, ए, चुपचाप बैठो, इधर देखो, इधर देखो, तुम बैठो, कहीं मत जाओ। इसलिए, इसलिए फिर तो घर से लक्ष्मी भी घर से चली जाती है, लक्ष्मी भी घर में, घर में नहीं टिकती है। ये पहला नंबर, कभी भी जूता चप्पल पहन कर रसोई और ठाकुर जी के घर में नहीं घुसनी चाहिए। दूसरा नियम है, जैसे Krishna का जन्मोत्सव आता है, जैसे भग-, साल में एक बार भगवान राम का भी जन्मोत्सव आता है, कभी-कभी नरसिंह भगवान का भी जन्म उत्सव आता है। जैसे कुछ कुछ तिथि पर्व में आप लोग देखना, हम लोग घर में बढ़िया बढ़िया कुछ कुछ अच्छे अच्छे खाना बनाते हैं। जैसे तुम्हारी बच्ची का बर्थडे में कितने आनंद खुश रहते हो, बच्चे का बर्थडे केक कटवाते हैं और धूमधाम से उत्सव करते हैं। जैसे शादी की सालगिरह आने पर उसमें भी हम लोग कुछ ना कुछ करते हैं। जब अपना लिए, अपना बच्चे के लिए करते हैं, हमें ठाकुर जी के लिए भी कुछ करनी चाहिए, हैं। जैसे हमारे गुरु जी की गुरु जी की गुरु जी, गुरु जी के गुरु जी, कोई तिथि हो, कोशिश करना उसी तिथि में रोज रोज जो घर में बनाते हो उसको तो बनाना ही है, लेकिन उसी दिन कोशिश करना कोई चीज विशेष बनाने के लिए। थोड़ा पकौड़ा बना दिया, थोड़ा खीर बना दी, थोड़ी जो अच्छे घर में जो बनाने वाले जो अच्छी चीज जो बनाते हो वो चीज को घर में जरूर उसी दिन विशेष पूर्वक ठाकुर जी के लिए अलग कुछ बनाना, ठीक है ना, उत्सव आदि में। और जो तीसरा नियम है, हैं, जैसे ठाकुर जी है, अच्छे तरह सुनो, जैसे ठाकुर जी नियम है सवेरे उठने का बाद जरूर ठाकुर को मंदिर में जा करके ठाकुर जी को प्रणाम करनी चाहिए। जैसे ठाकुर जी का दरवाजा खुला सवेरे पहले हम ठाकुर के सामने आते जाते रह रहे हैं, लेकिन ठाकुर जी को प्रणाम नहीं करते हैं, हैं? उसको प्रणाम जरूर ठाकुर जी को प्रणाम करनी चाहिए, ठीक है ना। हम्म, जैसे ठाकुर जी को जैसे प्रणाम दोनों हाथ से करनी चाहिए, ऐसे नहीं सालूट लगा कर, ऐसे नहीं कर, एक हाथ, एक हाथ से ठाकुर जी को प्रणाम नहीं करते, ठाकुर जी को दोनों हाथों से प्रणाम करनी चाहिए। और विशेष करके अगर घर में जगह स्थान है जो माताओं को पंचांग में प्रणाम करनी चाहिए। पंचांग समझती हो? जैसे घुटन गाड़ करके, जैसे दोनों हाथ, दोनों घुटन और सर, ये पांच हो गया उनको पंचांग में। जैसे हम लोग लेट करके जो साष्टांग में, साष्टांग मतलब है, साष्टांग मतलब होता है आठ अंगों को हम लोग पुरुष लोग को स्पर्श करके प्रणाम करते, जैसे लेट करके कहते माताओं को लेट करके प्रणाम करने का विधान नहीं, समझ गए कि नहीं? जैसे पूरा हम लोग लेट करके कभी कभी प्रणाम करते हैं ना, ये पुरुषों के लिए है, ये स्त्रियों के लिए ऐसे प्रणाम नहीं करनी चाहिए, ठीक है। कहते इसकी जो छठवां नियम है, छठवां नियम है, जैसे ठाकुर के सामने, ठाकुर के सामने बाबा जैसे बैठे हैं ना, ऐसे नहीं बैठते हैं। हाँ, दे, दे, आप लोग दे, आप बैठो बैठो, आपको सबको दिखा देता हूँ। देखो जैसे ये बैठे ना, हाँ, ये ऐसे जो ऐसे ना ठाकुर, क्योंकि भगवान ठाकुर जी है, वो हमारे प्रभु जी है, वो दुनिया का मालिक है, हैं, इसलिए ऐसे बैठ नहीं बैठनी चाहिए। और जैसे ठाकुर जी सामने हैं, उनको सामने पूरा पैर को फैला करके, जैसे ऐसे बैठते हैं ना, ठाकुर को सामने पैर फैला करके नहीं बैठते, क्योंकि वो हमारे मालिक है, उनको सम्मान दे करके, उनको सामने सम्मान दे करके बैठनी चाहिए।
और जैसे मंदिर, अगर तुम जैसे घर में मंदिर ही है, हैं, अगर वहाँ सुविधा हो जरूर परिक्रमा करो। जैसे नियम है चार परिक्रमा करनी चाहिए, चार से पांच करो, छह करो, लेकिन चार से कम नहीं करनी चाहिए। तीन बार परिक्रमा नहीं करते, चार बार परिक्रमा करते, पांच बार करते, सात बार, इक्कीस बार, हैं, इस सब परिक्रमा अगर घर में सुविधा हो ठाकुर को परिक्रमा करने का, जैसे हम लोग अभी तुलसी परिक्रमा कर रहे थे ना, ऐसे ही ठाकुर जी को परिक्रमा करनी चाहिए। अगर तुलसी हो, हैं, तुलसी को रोज अगर सुविधा हो घर में तुलसी रख करके जरूर तुलसी की परिक्रमा लगाए। हाँ, जैसे ठाकुर जी की दरवाजा खुला हुआ है लेकिन उनको सामने सो गए, नहीं। अगर सोना अगर तुम्हारी सुविधा नहीं, पहले जो स्क्रीन होगा उसको बंद कर दो, उसको बंद कर दो, बंद करके ठाकुर के सामने सो। जैसे ठाकुर जी जैसे खुला हुआ है उसको सामने हम लेट गए, ठाकुर जी भी खुले हुए हैं, हम भी लेट रहे हैं, कहते ये नहीं करनी चाहिए। हाँ, और ठाकुर जी का जैसे दरवाजा खुला हुआ, जैसे ठाकुर जी का, उनको सामने भोजन भी नहीं करनी चाहिए। इसलिए भोजन करोगे ठाकुर का स्क्रीन को बंद कर दो, ठाकुर स्क्रीन को बंद करके फिर उनको सामने भोजन करो, लेकिन ठाकुर जी खुले हुए उनको सामने भोजन नहीं करनी चाहिए। और जैसे ठाकुर को सामने, लेकिन हम कभी कभी कसम खा लेते हैं, कसम खा लेते हैं ना, हम अब कसम खा करके बोल रहे हैं हमने काम नहीं किया, कभी कभी झूठ बोलते हैं ना, ठाकुर के सामने कभी झूठ मत बोला करो। क्यों? वो सब जानते हैं ना, झूठ तो साधारण व्यक्ति को सा-, को बोल सकता हो, ठाकुर को थोड़ी झूठ बोल सकते हो, वो सब देख रहे हैं ना, वो सब जानते हैं। इसलिए कभी भी ठाकुर जी को झूठ सामने झूठ मत करनी बोलनी चाहिए। और कभी भी ठाकुर जी कसम, कभी कभी होता है ना संसार में, हाँ, पत्नी कभी कभी बोल देती है, पति अगर बोलिए काम की, बोले हमने कभी ठाकुर कसम खा कर कह रहे हैं, पति भी कभी कभी कसम खा कर बोल देते हैं। नहीं, ठाकुर जी को कभी कसम नहीं खानी चाहिए, क्योंकि वो सब जानते हैं, वो सब कुछ जानते हैं, उनको सामने कभी झूठ तुम बोल ही नहीं सकते हो, ये भी पाप है। और <clears throat> जैसे ठाकुर जी के घर खुला हुआ है मंदिर, लेकिन कभी-कभी हम दूसरों को डांट लगाना शुरू कर देते हैं, दूसरों को शासन करना शुरू कर देते हैं, कभी-कभी ठाकुर के सामने जोर जोर से बोलना शुरू कर देते हैं। नहीं, ठाकुर के सामने सम्मान पूर्वक हैं, इसलिए क्योंकि वो दुनिया का मालिक वही, हम मालिक नहीं, ठाकुर तो मालिक है, वो किसको शासन कर सकते हैं, हम किसको शासन नहीं करे सकते। इसलिए ठाकुर के सामने जोर से बोलनी नहीं चाहिए और किसको डांटना भी नहीं चाहिए, क्योंकि दुनिया का मालिक वही है, वो डांट सकते हैं, हम नहीं डांट सकते हैं।
हाँ, जैसे ठाकुर को सामने, ठाकुर को सामने बैठ करके दुनियादारी की बात, दुनिया संसार की बात कर रहे हो, नहीं। ठाकुर को सामने ठाकुर ही की चर्चा हो, भगवान की कथा होनी चाहिए, भगवान की चर्चा होनी चाहिए। भगवान की चर्चा को छोड़ करके ठाकुर को सामने कभी भी दुनियादारी की चर्चा हमें नहीं करनी चाहिए। और ठाकुर के सामने झगड़ा भी नहीं करनी चाहिए और ठाकुर के सामने रोना भी नहीं चाहिए। जैसे ठाकुर का घर खुला हुआ है, झगड़ा भी नहीं करनी चाहिए, ठाकुर के सामने रोना नहीं चाहिए। रोनी चाहिए अगर ठाकुर जी की प्रेम से अगर रो रहे हो, अच्छी बात है, हैं। इसलिए दुनियादारी चीज को लेकर के ठाकुर के सामने नहीं रोनी चाहिए। हाँ, ठाकुर जी का सामने, हैं, कहते ठाकुर के सामने किसी को शासन करनी नहीं चाहिए, ठाकुर के सामने झगड़ा भी नहीं करनी चाहिए। ठाकुर के सामने हम किसको अनुग्रह कर रहे हैं, कृपा कर रहे हैं, हम तेरे को कृपा कर रहे हैं, नहीं। ठाकुर के सामने ठाकुर ही कृपा कर सकते हैं। हम किसको ठाकुर के सामने हम किसको कृपा नहीं करनी चाहिए। ठाकुर के सामने किसकी बुराई भी नहीं करनी चाहिए। बुराई जो चीज़ है ना, बहुत गंदा चीज़ है। आप जिसको बुराई करोगे क्या होगा, उसको सारे पाप तो तुम्हारे ऊपर आ जाएगा। अब जिसको बुराई करोगे ना, तुम्हारी पुण्य उसको पास में चली जाएगी और उसका पाप तुम्हारे ऊपर में तुम्हारी पाप चली आएगी। एक छोटी सी कहानी सुनो, ये बुराई कितने गंदी चीज है। बोले एक समय कोई एक संत किसी राज दरबार में भिक्षा लेने गए। जब भिक्षा लेने गए, इतने में जो राजा था बोले काम करे खा नहीं सकता, भीख मांगने आ गए। उसने क्या की, जो घोड़े का जो लीड था ना, पायखाना, उसको थली में दे दिया। वो तो संत थे, वो तो खुश होकर चले गए। लेकिन एक दिन वो राजा घूमते घूमते वो संतों का आश्रम पर पहुंच गए जंगल में। देखा वो जो घोड़े का जो लीड है ना, वो एकदम पर्वत आकार में। उनने बोले भैया ये क्या, घोड़े का लीड इतना पर्वत आकार में कैसे? वो संतों के पास में गए, बोले बाबा ये क्या चीज है? उसने कहा आपको याद होगा कभी मैंने आपके दरबार में भिक्षा लेने आया था, याद है? बोले आप आए थे? बोले हाँ। बोले आप मेरे को क्या दिया था? घोड़ा का लीड दिया था ना। इसलिए संतों को जो चीज देते हो वो कभी घटती नहीं, क्योंकि संतों को जो चीज देते हो वो ठाकुर को सेवा में ही लगाते हैं, वो संत सेवा में लगाते हैं। हर प्रतिदिन वो चीज बढ़ती है, वो चीज कभी घटती नहीं।
एक दिन ऐसा होगा, ये जो लीड है इतना बढ़ेगा, तेरे देश में एक घोड़े के लीड के सिवाय कुछ रह ही नहीं जाएगा, तेरे राज्य ही बढ़ जाएगा, भर जाएगा। राजा तो कहाँ पर उठा, देखा पहाड़ आकार में, बोले चरण में गिर पड़े, रोने लग गए, बोले माफ कर दो। बोले कोई उपाय है इसको खत्म करने का? बोले एक उपाय है, अगर तुम्हारे राज्य में तुमको सब बुराई करे, जो बुराई करेगा तुम्हारी, तुम्हारी जो पाप है ना उसको ऊपर चला जाएगा और तुम मुक्त हो जाओगे। बोले क्या करना बताओ? बोले तुम्हारे घर में एक बेटी है ना जो शादी के लायक। बोले हाँ। बोले उसको सबको सामने तुम्हारे जो बगीचा में एक कुटिया बना करके वो लड़की को साथ में तुम रहा करो, वो जवानी हो गई शादी के लायक। जब ये चीज को दुनिया देखेगा तब तुम्हारी बुराई करेगा। अभी राजा ऐसे किया, किया तो घर घर में बुराई, ये दुष्ट राजा अकेले अपना जवानी लड़की को लेकर के अकेला ये बगीचा में रहता है, ये घर घर में बुराई, पूरा की राजा की बुराई। एक दिन राजा आया, देखा तो जो लीड था ना सो खत्म हो गया, लेकिन एक टोकरी बाकी है। तो उन्होंने बोले सब तो खत्म हो गया, एक टोकरी बाकी कैसे? बोले तुम्हारी राज्य में एक बूढ़ी माताजी जो भक्ति करती है, भगवान की भजन करती है, वो कभी भी किसकी बुराई नहीं करती, दिन रात भगवान की भक्ति करती है, उसी की हिस्सा की रह गई। अगर वो तुम्हारी बुराई करे तो बस फिर खत्म हो जाएगा, लेकिन वो सहज में किसी की बुराई करती नहीं। बोले क्या करना पड़ेगा? बोले तुम अपना बेस बदला करके जाओ और उससे तुम्हारी बुराई करवाओ, फिर तो खत्म हो जाएगा। इतने में राजा ने किया कि अपना बेस को बदला करके एक साधारण व्यक्ति का बेस लेकर के वो बूढ़ी माता जी के घर में पहुंची। जब पहुंची देखा माता जी माला लेकर के भगवान की भजन कर रही थी, भगवान का नाम जप कर रही थी। इतने में राजा जा करके बोला माता जी माता जी तेरे को पता है ये राजा क्या कर रहा है? मतलब राजा खुद कह रहा है, हैं? मतलब वो सोच रहा था वो बुराई करेगी, राजा ऐसे ऐसे गलत काम कर रहा है। जब बोला पता है तो राजा क्या कर रहा है, तेरे को पता है कि नहीं? ए, इतने जो बूढ़ी माता जी ना बिगड़ गए, बोले ए दुष्ट राजा, मेरे को सब कुछ पता भजन का प्रभाव से, तुम वही राजा हो जब संत तुम्हारी दरबार में आया था उसको घोड़े का लीड दिया था ना, घोड़े का लीड दिया था ना, वो जो एक टोकरी बच गई ना वहां पर तेरे को खाना पड़ेगा, तब खत्म होगा। मैं किसकी बुराई कभी नहीं करती हूँ। राजा तो कहाँ पर उठा है। इसलिए यहाँ पर कहते हैं कभी भी किसकी बुराई मत किया करो। इसलिए कहते हैं ना अगर किसकी भलाई नहीं कर सकते हो कभी किसकी बुराई भी नहीं करनी चाहिए, गंदा चीज है, हैं? इसलिए यहाँ पर कहते हैं कभी भी किसको प्रति बुराई मत करो। और दूसरे का ठाकुर के सामने किसकी बुराई करना भी गंदी बात है, किसकी प्रशंसा करना, दुनियादारी की प्रशंसा नहीं करनी चाहिए। प्रशंसा करना तो ठाकुर जी की प्रशंसा करो, संतों की प्रशंसा करो, दूसरे के कभी प्रशंसा भी न करो, किसको बुराई भी मत करो ठाकुर के सामने। ठाकुर को सामने कहते जो निम्न वायु, निम्न वायु समझते हो क्या बोलते हैं हिंदी?
अधो अधो बाय।
हाँ, अध वायु ठाकुर को सामने बा ठाकुर जी घर में नहीं त्याग देनी चाहिए। जैसे ठाकुर जी है, हैं, ठाकुर को सामने कभी पीठ करके नहीं बैठनी चाहिए। ठाकुर को सामने हर समय आगे करके बैठो, कभी ठाकुर के सामने पीठ करके नहीं बैठो। हाँ, कहते ठाकुर को सामने जैसे कोई कोई पान खाता है, कोई तंबाकू खाते हैं, ये सब चीज को नहीं लेनी चाहिए ठाकुर जी को सामने। कहते ठाकुर को सामने जैसे भगवान की ये चीज को अच्छे तरह समझो, जैसे ठाकुर जी को घर में जैसे सेवा पूजा करते हो, कोशिश करना थोड़ा पवित्र रहने के लिए। ऐसे नहीं जिस हाथ पे तुमने खाए हो, हाथ हाथ तुमने धोए नहीं, हाथ झूठन हाथ उसको ही रुमाल में पूछ लगा पोछ पोछ दिया। एक चीज समझो, जब कोई चीज हम भोजन करते हैं, भोजन करने का बाद जैसे मुंह में हाथ लगा तुम्हारी, वो हाथ तुम्हारी अपवित्र हो गया है। फिर उसी हाथ को जो चीज ठाकुर को भोग में नहीं लगा है, अगर वो हाथ को फिर उसमें हाथ लगा दिया, फिर वो क्या क्या हो गया, वो भी तो झूठा हो गया ना। फिर वो ठाकुर का सेवा में कैसे लगेगी? ये चीज को ध्यान रखियो, क्योंकि इधर का लोग क्या तो उसी हाथ में खा लिए, बस वही हाथ धोए नहीं कुछ नहीं। ठाकुर जी को सेवा करने से पहले अगर कोई चीज खाए हो तो मुंह जरूर धोया करो, मुंह झूठा हो जाता है ना, हैं। इसलिए तो कहते जो पान खाते हैं, जो चिबाते हर समय, जो गुटखा खाते हैं हर समय, मुंह उसकी झूठा रहती है, वो झूठे मुंह से ठाकुर का सेवा नहीं हो सकता है। इसलिए हमारे शास्त्र में ये तंबाकू फंबाकू गुटखा फुटका ये सब चीज को मना किया है, पान फान ये सब चीज को मना किया है खाने के लिए। यहाँ तक भी कोई चाय पी रहे थे ना, ये चाय भी मना की है। आप बोलोगे भैया चाय में क्या दोष, अच्छे तरह समझो, ये भागवत कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ। इसलिए कली को चार जगह पर स्थान दिया है। एक जगह है कली की, क्या है कली की एक तुम पानम, पानम मतलब होता है नस्ली वस्तु, इसलिए नस्ली वस्तु ग्रहण नहीं करनी चाहिए।
पानम पानम।
कहते जो चाय है ना, ये एक नस्ली वस्तु है। बोले कैसे नस्ली वस्तु? चाय की जो पत्ते में कोई दोष नहीं है, चाय के पत्ते में कोई दोष नहीं, लेकिन उसमें एक निकोटिन डालते हैं, कफीन निकोटिन डालते हैं, उस पर पॉइजन है। जैसे जो व्यक्ति शराब पीता है, आप देखना शराब पीने का समय आए, अगर वो व्यक्ति शराब नहीं पीता है कि क्या कैसे लगेगा?
बेचैन सी हो जाता है। जब तक शराब नहीं पीगा उसको चैन नहीं आती। जो व्यक्ति चाय पीते हो, आप देखना चाय पीने का समय आए, आपने चाय नहीं पी, कैसे लगेगा आप लोग? आप लोग बताओ, बोलो आप लोग।
कोई फर्क नहीं पड़ता।
सर, सर दर्द होना शुरू हो जाता है ना, बेचैनी से सर दर्द। क्यों? उसकी अंदर में वो एक निकोटिन कफिन डाला हुआ है उसके अंदर में, ये पॉइजन चीज है, हैं? इसलिए नस्ली वस्तु नहीं लेनी चाहिए। पहले विदेशी लोग, पहले भारत में कोई नहीं चाय पीते थे, दूध पीते थे, मट्ठा पीते थे, छाछ पीते थे, दही दूध खाते थे, पहले भारत में नहीं था। ये अंग्रेजियों ने ये भारत को गुलाम बनाने के लिए इन लोगों ने जो बड़े बूढ़ों को पूछो, पहले बिना पैसा के चाय पत्ता बांटना शुरू कर दिया। वो तो बड़े बूढ़े कहते हैं, वो लोग खुद आकर के चौराया में खुद चाय बनाया करते थे। बोलते जो एक कप चाय पिएगा उसको एक रुपया मिलेगा। हम लोग ऐसे है ना, अगर कोई जहर भी बिना पैसा में तो उसको पीने के लिए तैयार हो जाते हैं। हाँ, बिना पैसा में फिर एक रुपया मिलेगा, बोले भैया एक रुपया मिलेगा, फिर चाय मिलेगा, बोले पियो। कुछ दिन बाद में बोले पचास पैसा मिलेगा, बोले पियो। कुछ दिन बाद में बोले पच्चीस पैसा मिलेगा, बोले पियो। जब उसकी नशा चढ़ गई ना, बोले कोई पैसा नहीं मिलेगी, कोई पैसा नहीं मिलेगी। इसलिए कुछ दिन बाद में बोले एक रुपया दो, नशा हमारी चढ़ गई, फिर एक रुपया, कुछ दिन बाद बोले दो रुपया, तो बोले लो, बोले तीन रुपया, बोले लो, चार रुपया लो, पांच रुपया लो। अभी कितना पैसा हो गया? ट्रेन में जाते हो कहीं बाहर से चाय पीते हो कि नहीं? दस रुपया हो गया। बम्बे में कितना रुपया भैया? बम्बे में, बम्बे में एक कप चाय का कितना पैसा है?
बारह रुपए कहीं पंद्रह रुपए
बारह रुपया, कहीं पंद्रह, कोई कहते तीस रुपया हो गया।
कहीं बीस रुपए हाँ तीस
<laughs> बोले तो कहीं बम्बे में तीस रुपया बोल रहे थे।
जी।
अगर तीन चार बार चाय पीते हो ना, जितना पैसा तुम्हारी चाय में जाता है, देखना दिन भर तुम्हारी भोजन का पैसा चल जाता है। उतना पैसा में, उतना पैसा में क्या होगा? अब हिसाब करके देखो कि रोटी दाल तुम्हारी संसारी चली जाएगी जितना पैसा में चाय पीते हैं। इसलिए उन लोगों ने अपना गुलाम बना दिया, हमें अपना नशा के अधीन बना दिया और पैसा लूट लिए। हम बेवकूफ होकर के फैशन चाय पी रहे हैं। नहीं, उसमें निकोटिन है, इसमें कफीन है। अब रामदेव बाबा का योगा देखो, एकदम मना करता है चाय मत पियो, गैस्ट्रिक होगा तुम्हारी। अब रामदेव बाबा का योगा देख कर देखो, पीना तो हर्बल टी पियो, गोकुल टी पियो, प्रज्ञा पियो, जो जड़ी बूटी में बना हुआ, जो हेल्थ के लिए तुम्हारी सही है। ऐसे नहीं जानबूझ कर चाय पी करके, हाँ जहर पी पी करके अपना तबीयत को खराब कर दो, एकदम मना करता है। आप देख लेना रामदेव बाबा का योगा देख लेना क्या बोलता है, कितने खतरा ये शरीर के लिए चाय, कितने खतरे है, ठीक है ना।
हर्बल टी, गोकुल टी, ये सब चीज़ को पिया करो जो तुम्हारी हेल्थ के लिए। अगर लिखे पड़े हो, अगर बेवकूफ़ हो तो पियो, कोई बात नहीं, अपना शरीर को हानि पहुंचाओ। हैं, जितने चाय में पीते हो उतना में दूध तो मिल, दूध तो मिल जाएगी तुमको। अरे दूध क्यों नहीं पियो तो मठा पियो ना, दूध पियो, हाँ छाछ पियो, जो हेल्थ के लिए तुम्हारी अच्छी है, ठीक है। इसलिए कहते हैं ये सब नस्ली चीज को हमें नहीं लेनी चाहिए। तंबाकू, पान, बीड़ी, सिगरेट, शराब, ये सब गंदी चीज हमें नहीं लेनी चाहिए। इसलिए हाँ कहते हैं जैसे ठाकुर का सेवा करते हैं, कभी-कभी ऐसे कंबल होता है ना जिसमें लोम झड़ता है, जिसमें बाल से बनाया हुआ हो, लोम झड़ता, कहते ऐसे ऐसे वस्त्र को पहन करके ओढ़ करके ठाकुर जी का सेवा नहीं करनी चाहिए। हाँ इसलिए <clears throat> हाँ एक चीज सुनो अच्छे बात से, जैसे ठाकुर जी तुम्हें समर्थ दिया है, ठाकुर जी तुम्हारी समर्थ दिया है, लेकिन इस समर्थ देने पर भी हम क्या करते कर, क्या करते कभी-कभी ठाकुर जी को सेवा है ना ठीक से नहीं करते हैं। अपना बच्चा का बर्थडे हो ना तो कितना उत्सव करेंगे, अपने बच्चे के लिए जितने भले उनके लिए प्याट कुर्ता जितने कुछ हो, हाँ अपना शादी की सालगिरह हो, जितना भले साड़ी क्यों नहीं हो, वो फिर नया साड़ी लाएँगे। पति को बोलेंगे मेरे लिए साड़ी ले आओ तिथि पूजा, पति बोलेगा तुम्हारे पास में बहुत सारी है, मेरे पास में समय नहीं, बोले मेरे को पैसा दो तो मैं खुद खरीद कर लाऊँगा, हैं। लेकिन जब बच्चे के लिए अपना के लिए हो देखना खूब करते हैं, लेकिन ठाकुर जी के लिए देखना घर में कभी कभी पोशाक ठाकुर दो चार ड्रेस है, ठाकुर पंद्रह दिन में एक ही ड्रेस पहन कर बैठे, ठाकुर जी एक ड्रेस पहन करके खुद दिन में दो बार ड्रेस बदलाएँगे, लेकिन ठाकुर जी की सेवा को हम ठीक से नहीं करते हैं। कहते नहीं, ठाकुर जी को सेवा अच्छे तरह से करो। जैसे तुम्हारे घर में जितने साड़ी हो, अगर कोई तिथि आए हम नई साड़ी लाती है कि नहीं? अब देखो बच्चों को कोई नए पोशाक पहनो, बच्चे खुश हो जाते ना, आज ए छाती छिना ताना करके चलते, आज हमने नए कपड़े पहने। उसी तरह ठाकुर जी के लिए जब हम कपड़े पहनाते हैं ठाकुर जी के लिए, ठाकुर भी प्रसन्न होते हैं। हाँ पुराण में बताए ठाकुर का जब कोई नया वस्त्र पहनाते हैं, उसमें जितने धागा होती है ना, उतना कल्प तक ठाकुर जी वैकुंठ वास देते हैं, अपना धाम में वास देते हैं। आप बताओ भगवान की जब अंगुल कट गई, द्रौपदी ने केवल साड़ी फाड़ करके बैंडेज कर दी ना, इतना तक ही थी। भगवान सोच रहे हैं कब टाइम मिले, इसकी ऋणी में कब उतारू, इसके ऋणी में कब उतारू। जब भरी सभा में उसकी लाज जा रही थी, अब बताओ द्रौपदी का कितने पति थे? बोलो जोर से।
पाँच।
लेकिन कोई काम में आए?
नहीं।
उसको कोई काम में आए कोई? कोई भी काम में उसकी नहीं आई। वो आंख फाड़ फाड़ कर देख रही थी, कोई तो कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोले नहीं। पितामह भीष्म थे, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य थे, उनको तरफ में भी आंख फाड़ फाड़ कर देख रही थी, ये भी तो कुछ बोलेंगे। कोई कुछ बोल रहे थे? कोई कुछ बोले नहीं। जिसकी पांच पांच पति काम में नहीं आए, हमारे एक पति क्या काम में आएगा बताओ। अंतिम समय में जब हाथ उठा करके उसने हे गोविंद राख शरण अब त जीवन हारी, ठाकुर जी मैं तो सोच रहा था ये कोई काम में आएंगे, कोई काम में नहीं आए, इसलिए ठाकुर जी तेरे सिवाय हमारे जगत में कोई नहीं। बस जब दोनों हाथ उठा करके भगवान को स्मरण की, ठाकुर जी स्वयं वस्त्र रूप में प्रकट हो गए। ठाकुर जी दस हजार हाथी का ताकत खत्म हो गई, लेकिन दस गज साड़ी खत्म नहीं हुई। दुनिया देख रही थी साड़ी बीच कोई नारी ना, नारी स्वयं साड़ी बन गई, पहाड़ से पहाड़ हो गए। लास्ट में दुशासन गिर पड़ा लास्ट में। इसलिए देखो भैया, अगर कोई काम में आने वाले ना, वही काम में आने आएगा, और कोई हमारे काम में आने वाले नहीं। भले ही जितने दुनियादारी धन दौलत हमारी कोई काम में नहीं आएगी, ठीक है ना। इसलिए क्या करो, ठाकुर को अच्छे तरह से सेवा पूजा करो, ठीक है। जैसे रोज हम स्नान करते हैं, घर में अगर लड्डू गोपाल Krishna होगा उनको भी स्नान कराओ। थोड़ी सी अगर दूध हो सके कभी कभी बीच बीच में थोड़ी सी अगर कच्चा दूध हो उसमें, नहीं तो कम से कम पानी में ठाकुर का स्नान, थोड़ा तिलक लगाओ, ठाकुर को कपड़ा ठीक से पहनाओ। देखो उदाहरण दिया है शास्त्र में, जैसे अपना शरीर को अच्छे तरह से सजा दो, अच्छे तरह से अपना शरीर को सजाओ, सजा करके शीशा को सामने खड़े हो जाओ। देखना ये शरीर को जैसे सजाओगे ना, तुम्हारी परछाई भी वैसे सज जाएगी। सज जाएगी कि नहीं? ये परछाई को सजाने का जरूरत नहीं, शरीर को सजा, परछाई अपने आप सज, सज जाती है। वो उदाहरण देते हैं। उसी तरह जो व्यक्ति ठाकुर जी को जितने अच्छे तरह से सेवा करेगा, जितने अच्छे तरह से उनकी पूजा सेवा उनको भोग लगाएगा ना, लक्ष्मी उतना घर में तुम्हारी आएगी, उतना ही तुम फलते फूलते रहोगे। क्योंकि ठाकुर अगर खुश हुए ना, अपने आप तुम खुश रहोगे। अगर ठाकुर ही खुश नहीं तुम्हारे घर में, हैं, ठाकुर ही खुश नहीं, बोले भैया भले घर ही भले ही घर में जितने धन दौलत घर में जितने हो सके, आप देखना आप खुश नहीं रह सकते हो। क्यों? तुम्हारे घर में ठाकुर ही खुश नहीं है, हैं? और पैसा का एक नाम कहते हैं लक्ष्मी। क्या कहते हैं? लक्ष्मी। लक्ष्मी तुम्हारी ना, लक्ष्मी ठाकुर जी की बोलो, लक्ष्मी ठाकुर जी की है, तुम्हारी नहीं लक्ष्मी। अगर वो लक्ष्मी ठाकुर का सेवा में नहीं लग रहा है, तुम अपना भोग में लक्ष्मी को लगाना चाहते हो, लक्ष्मी कभी खुश रहेगी? वो खुश नहीं रहेगी, लक्ष्मी बिगड़ जाएगी घर में, फिर घर में वो सुख शांति घर में नहीं देती है। इसलिए क्या करो, इसलिए यहाँ पर बताए, एक होता है वित्त साठ्य। वित्त साठ्य मतलब होता है घर में पैसा है तुम्हारे पास में, लेकिन वो पैसा को तुम ठाकुर को सेवा में नहीं लगा रहे हो, फिर वो क्या होगा, उसको बोले कि दोष है, एक तुम्हारी दोष है, पैसा रहते हुए भी तुम ठाकुर की सेवा नहीं लगा रहे हो, लक्ष्मी ठाकुर जी की, ठाकुर जी की सेवा में तुम लक्ष्मी को व्यवहार नहीं करते हो। इसलिए यहाँ पर बताए ये एक तरह का पाप है, ठीक है ना। ठाकुर को बढ़िया से श्रृंगार करो, ठाकुर को बढ़िया से भोग लगाओ, ठाकुर जी को खूब सेवा करो, ठाकुर खुश तो तुम भी खुश रहोगे, ठीक है। भगवान की, हाँ, और देखो ध्यान दे करके, कल मैं भी बता रहा था, घर में कोई भी वस्तु आता है घर में, ठाकुर जी को, हरे Krishna, लाइट चली गई ना, छोड़ दो छोड़ दो, ले आ। इसलिए घर में, घर में कोई भी घर में चीज आती है, पहले ठाकुर को भोग लगाओ, ठीक है ना। जैसे कोई मिठाई आ गई, कोई फल आ गया, उसको क्या करो, ठाकुर जी को भोग लगानी चाहिए। घर में खाओ, लेकिन उसको पहले फिर तो सबके सब बच्चों को खिलाओ, पति को खिलाओ, खुद भी खाओ, ठीक है। ठाकुर जी को भोग लगाए बगैर कोई चीज घर में भोग, कोई अलग अलग सीजन में थे ना, अलग अलग फल आता है। जब किसी सीजन में कोई ची-, नई चीज आई, हम क्या चाहते हैं, हम वो भी खाए, बोलते ना, वो भी हम लोग सेवा बन रही है। बा घर में कोई चीज आई है, हाँ, ये चीज अच्छे तरह से ध्यान करके सुनो। पहले उसका जो अग्रभाग है, अग्रभाग समझ रहे हो, पहला जो भाग है, अगर किसको दे दिया आप किस दूसरों को, फिर जो बचा हुआ चीज को फिर भगवान को दिया, नहीं, ऐसे नहीं होना चाहिए। पहला जैसे मिठाई घर में आई, कोई फल आई, पहले ठाकुर को, पहले भाग ठाकुर के लिए पहला भाग रख लो, ठीक है। उसको जो बच जाएगा अगर घर में कोई खा रहे, ठीक है, ठाकुर के लिए उठा दिया, फिर तुम लोग खाओ। भाई जैसे रोसे ही बनी है, भगवान के भोग लगाए नहीं, पहले हमने निकाल कर खाना शुरू कर दिए, नहीं। पहले अगर जल्दीबाजी है, बच्चे स्कूल जा रहा है, बच-, पति को कहीं काम में जाना, जल्दी जल्दी पहले क्या करो, थोड़ी सी ठाकुर जी प्लेट में ठाकुर जी के लिए रोटी सब्जी उठा करके ठाकुर जी के लिए पहले रख लो, फिर जो हो गया हो गया, नहीं चाहिए कुछ ना कुछ गुरु जी को कोई प्रश्न करनी चाहिए। हाँ, और किसी देवा देवी की कभी निंदा चर्चा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जैसे हम भी नहीं सो सकते, उसी तरह जैसे ठाकुर का मंदिर ही हो, उनके लिए स्क्रीन लगाओ, ठीक है ना। ठाकुर जी जब इतने एक दिन क्या हुआ है, ठाकुर जी पुजारी की बेटी के पास में।